मेरी प्रिय लाडली बहनो प्रणाम आसा है रक्षा बंधन का पर्व आपने बहुत उत्साह से मनाया होगा आपको याद होगा 27 तारीक को रक्षा बंधन के पहले हमने राखी का त्योहार मनाया था और तब मैंने आपको संबोधित करते हुए कहा था कि मेरी लाडली बहनाओ सावन के महिने में रसोई गैस का सिलेंडर आपको 450 रुपे में दिया जाएगा मैंने ये भी कहा था कि बादमिस योजना को पर्मानेंट किया जाएगा मेरी बहनों मैंने जो कहा था मैंने कर दिया सावन के महिने में गैस सिलेंडर जो आपने रिफिल करवाया है वो भी आपको 450 रुपे में पड़ेगा बाकी रासी में आपके खाते में बापस लोटाऊंगा मेरी प्रिय बहनों इस योजना का लाव लेने के लिए आपको पंजियन कराना पड़ेगा और पंजियन मुख मंत्री लाडली बहना योजना पूर्टल पर होगा ऐसी बहनों का पंजियन किया जाएगा जो पूर्व से गैस के नक्संधारी हो और यह बहने उजला योजना की लाभार्थी भी हो सकती हैं पंजियन के लिए किबल दो जानकारी या दस्ता बेच की आवस्ता होगी एक LPG करेक्शन आईडी और दूसरी समगर आईडी जैस संबंधी पंजियन उन सभी केमरों पर किया जाएगा जहां मुखमंत्री लाड़नी बहना योजना का पंजियन हुआ था यानि प्रित्येक गाओं में और सहरों में बाड में बड़े सहरों में दो या तीन स्थान पर बाड़ों में और छोटे सहरों में बाड़ में एक स्थान पर हमने ये केंदर बनाए थे उन्ही केंदरों पर पंजियन होगा सासन भी सभी आयल कंपनियों से बेहनों के गैस कनेक्शन संबंधी जानकारी प्राप्त कर रहा है तता उसे पोर्टेल पर 25 स्थम्बर को प्रदर्सित किया जाएगा इस से बेहनों को अपनी जानकारी देखने में सुविदा होगी बेहनों की समस्याओं के निराकरण के लिए सिकायत निवारन एप्लिकेशन भी तैयार की जा रही है लाड़ली बेहनों को जो अनुदान देने की प्रिक्रिया है किरिप्या करके उसको समझ ये पातता धारी लाड़ली बेहनों को गैस रिफिल आयल कंपनी की बिक्रेदर पर ही खरीदना होगा लाड़ली बेहनों को ये गैस रिफिल चार सो पचास रुपया में पड़े इसके लिए अंतर की रासी अनुदान के रूप में उनके बैंक खाते में रिफंड की जाएगी योजना की लाभारती लाड़ली बेहनों के खाते में अनुदान रासी आयल कंपनी द्वारा डाली जाएगी और राज सरकार द्वारा ये रासी आयल कंपनी को दी जाएगी ऐसी लाडली बहने जो उजला योजना की लाभार्थी नहीं हैं उनके बैंक खाते में अनुदान रासी सीधे राज सरकार डालेगी सावन के माह में अर्थाथ 4 जुलाई से लेकर 31 अगस्त तक गैस सिलंडर रिफिल कराने वाली लाडली बहनों को भी अनुदान रासी का अंतरण इसी प्रिक्रिया की तरह होगा यदि भविस्त में कभी गैस रिफिल करने की दरें बदलती है तो उसके अंतर की रासी की पूर्ती राज सरकार करेगी आओ मेरी लाडली बहनों इस योजना का लाभ उठाओ और अपने जीवन को और खुसियों से भर दो बहुत बहुत धन्यवाद